दोस्तों class 11 NCERT maths का सोल्यूशन कर रहे हैं। यहाँ पे अभी हम अपना exercise 7.4 को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू, इसमें देखिए एन का मान ज्ञात कीजिए। इसी के साथ देखो यहाँ पे ये जो आपका एक्सरसाइज है पूरा का पूरा किस पे टिका हुआ है, संचय पर टिका हुआ है। संचय क्या है आपका एन सी आर, ये बराबर क्या होता है n factorial by n minus r factorial multiply आपका यहाँ पे आर फैक्टोरियल। देखो यहाँ आपको क्या दे रखा है, इसका first question two n C three ratio n C two equal to twelve ratio one. तो दोस्तों आप एक चीज़ जानते हैं कि जब दो संख्याएं इस प्रकार से रेशियो में दे रखी है तो उसको आप क्या लिख सकते हैं, ऐसे जैसे ए रेशियो बी है तो उसको लिख सकते हैं ए बाई बी। तो यहाँ पे ठीक इसी प्रकार से मैं इसको है जो अरेंज कर सकता हूँ, two n C three by n C three equal to twelve by one. ठीक है, अब यहाँ पे मैं दोस्तों अपना फॉर्मूला लगा देता हूँ। यहाँ पे देखो सॉरी टू है, ये गलती से मेरा थ्री हो गया। अब यहाँ पे है जो मेरा फॉर्मूला लगा देता हूँ, यहाँ भी और यहाँ भी। तो यहाँ देखो ध्यान से, ये तो इतना आपको पता है दोस्तों, इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट है। यहाँ टू एन है, यहाँ एन है, यानी एन बराबर कितना टू एन। तो यहाँ टू एन रखना है, एन की जगह टू एन, आर की जगह कितना देखो थ्री है, आर की जगह थ्री रखना है। ठीक है, इसके लिए टू एन फैक्टोरियल नीचे एन की जगह टू एन, आर की जगह कितना थ्री और साथ में आपका फैक्टोरियल, आर की जगह कितना थ्री साथ में फैक्टोरियल। नीचे भी लगाएंगे फॉर्मूला, देखो नीचे तो कुछ नहीं, सिंपल है, n factorial n minus two factorial और साथ में आपका टू फैक्टोरियल इक्वल टू क्या चल रहा है, ट्वेल्व बाई वन चल रहा है। यहाँ पे देखो इसका कैलकुलेशन करना महत्वपूर्ण है, तो यहाँ देखो मैं कैलकुलेशन करता हूँ। टू एन फैक्टोरियल को क्या लिख सकता हूँ दोस्तों, मैं लिख सकता हूँ two n multiply two n minus one, two n minus two और multiply two n minus three और साथ में आपका फैक्टोरियल। देखो यहाँ आगे स्पेस कम पड़ रहा है, ऐसे है जो आपको क्या करना है दोस्तों, एक एक कम करते जाना है। ठीक है, यहाँ नीचे two n minus three factorial पड़ा है तो मैं two n minus three factorial पर जाकर रुक जाऊंगा, क्योंकि यह जो ऊपर नीचे मेरा कैंसिल आउट होने वाला है। इस थ्री फैक्टोरियल को क्या लिख सकता हूँ मैं, थ्री मल्टीप्लाई टू फैक्टोरियल लिख सकता हूँ। अब देखो यहाँ पे क्या है मेरा, ये जो एन फैक्टोरियल है इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, एन गुणा एन माइनस टू फैक्टोरियल।
एक मिनट सॉरी, यहाँ पे मैं जल्दी कर गया, एन गुणा एन माइनस वन गुणा एन माइनस टू फैक्टोरियल, ठीक है। यहाँ पे नीचे क्या है, एन माइनस टू फैक्टोरियल और ये आपका टू फैक्टोरियल पड़ा है, इक्वल टू क्या है, ट्वेल्व बाई वन। तो ध्यान से देखिए यहाँ पर two n minus three factorial, two n minus three factorial cancel हो गया, यहाँ n minus two factorial, n minus two factorial cancel हो गया, ये two factorial two factorial cancel हो गया। देखो ऊपर डिवाइड के आ, ऐसे समझिए ऊपर डिवाइड में और जो नीचे भी डिवाइड में वो डायरेक्ट आपके कैंसिल होते हैं, ठीक है। और यहाँ ऊपर का ऊपर का आपका डायरेक्ट यदि कहीं पे कैंसिल हो रहा हो तो उसको डायरेक्ट आप कैंसिल कर सकते हैं। यानी आप ऐसा समझिए, यहाँ पे मैं इसको अरेंज करूँगा तब आपको समझ आ जाएगा। ये जो इस प्रकार की कैलकुलेशन दे रखी होती है इसको कुछ ऐसे लिखा जाता है, टू एन यहाँ टू एन माइनस वन, यहाँ टू है यहाँ टू है। देखो मैं टू को बाहर कॉमन ले लेता हूँ तो अंदर क्या आ जाएगा मेरा, एन माइनस वन आ गया। यहाँ पे क्या बैठा हुआ है, थ्री बैठा हुआ है। यहाँ जो दोस्तों देखो ऐसा समझो ये आपका पूरा एक है और ये आपका पूरा एक है, तो यहाँ ये जो इसके डिवाइड में रहता है ऊपर वाले के, वो तो आपका नीचे डायरेक्ट क्या आ जाता है, डिवाइड में आ जाता है, जैसे थ्री। यहाँ ये जो उसके डिवाइड में रहता है वो आपका यहाँ नीचे आ जाता है डिवाइड में, और फिर जो उसके डिवाइड में होता है वो यहाँ ऊपर मल्टीप्लाई में आता है। इस कैलकुलेशन को दोस्तों ऐसे डील किया जाता है। या आप इसको ऐसे समझो, ऊपर ये देखो मल्टीप्लाई में है, इनकी कंपेयर करते हैं इन दोनों की, ठीक है, तो ये आपका डिवाइड में आ गया, ठीक है, और ये नीचे मल्टीप्लाई में है। देखिए मैं इसको लैंग्वेज में व्यक्त नहीं कर पा रहा हूँ, तो आप इसको ऐसे समझ लीजिएगा, यहाँ एक दो तीन चार इस प्रकार से जब दे रखा हो तो इसको तो जैसा है वैसा ही लिखना है। जैसे ये तो आपका थ्री इसके डिवाइड में इसको ऐसे लिखा, ये जो है ना ये उल्टा हो जाता है, यानी यहाँ जो ऊपर है वो जब इसको लिखेंगे सिंपल फॉर्म में तो ये इसके नीचे आ जाएगा, यहाँ जो इसके नीचे होता है वो आपका ऊपर यहाँ पे मल्टीप्लाई में आ जाता है। ओके ठीक है, चलो एन माइनस वन से n minus one cancel out हो गया, इस एन से एन उड़ गया, ये टू मल्टीप्लाई टू कितना आपका फोर, और फोर को मैं अंदर मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना एट एन माइनस फोर आ गया। ये जो थ्री है इसको मैं इस साइड भेजूँगा तो डिवाइड में है मल्टीप्लाई में आ गया, बारह मल्टीप्लाई थ्री कितना थर्टी सिक्स आ गया। ये माइनस फोर इसको मैं इस साइड लेके आऊँ तो माइनस का है प्लस का हो गया, थर्टी सिक्स प्लस फोर कितना दोस्तों आपका फोर्टी हो गया, एट से फोर्टी कितना दोस्तों फाइव टाइम कैंसिल आउट होता है, यानी यहाँ एन का वैल्यू कितना फाइव आ गया।
अब देखो यहाँ पे इसको है जो आपका सेकंड भाग है, इसमें सोल्व करना है, इसमें भी एन का मान निकालना, तो इसको मैं थोड़ा फास्ट करूँगा। Two n factorial by two n minus three factorial, यहाँ लिख सकते हैं two n C three by n C three equal to eleven by one, three factorial या नीचे एन फैक्टोरियल और एन माइनस थ्री फैक्टोरियल और साथ में आपका three factorial equal to eleven by one. यहाँ पे इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, two n two n minus one, two n minus two, two n minus three और साथ में फैक्टोरियल, नीचे क्या है आपका two n minus three factorial, ये three factorial three factorial doubt आपका कैंसिल आउट हो जाता है। यहाँ इसको क्या लिख सकता हूँ, n n minus one, n minus two, n minus three factorial, नीचे क्या है एन माइनस थ्री फैक्टोरियल, ठीक है, इक्वल टू में क्या चल रहा है इलेवन बाई वन चल रहा है। देखो two n minus three factorial, two n minus three factorial cancel हो गया, n minus three factorial, n minus three factorial cancel हो गया, एन से एन गया, ठीक है। यहाँ पे एन माइनस वन से टू एन माइनस टू कितना, टू टाइम कैंसिल हो गया, यानी ऊपर आपके पास कितना आ गया देखिए फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एट एन माइनस फोर आ गया, नीचे आपके पास कितना बच गया एन माइनस टू बच गया, इक्वल टू कितना इलेवन बाई वन है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, eight n minus four eleven n, ये यहाँ आके मल्टीप्लाई होगा माइनस ट्वेल्व। इसको दोस्तों मैं इस साइड भेज देता हूँ, इसको इस साइड भेज देता हूँ, तो ये कितना इलेवन, ये इस साइड आकर माइनस होगा, इलेवन माइनस एट एन कितना थ्री एन हो गया, ये माइनस का इस साइड आकर प्लस का हो जाएगा, तो बाईस प्लस का और माइनस का फोर कितना आपका अट्ठारह आ गया, और थ्री से अट्ठारह कितना दोस्तों आपका सिक्स टाइम कैंसिल आउट होता है, तो यहाँ एन का वैल्यू कितना आया दोस्तों आपका सिक्स निकल कर आया है। ओके, तो इस प्रकार से ये आपका क्वेश्चन नंबर टू का सोल्यूशन है जो अभी हमने देखा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। बस आपका बेसिक कैलकुलेशन अच्छा होना चाहिए, बहुत आसान एक्सरसाइज है।